तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से welcome है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज जो आपका सेशन चल रहा है वो लगभग एक साल बाद चल रहा है, यानी एक साल पहले मैं आपको जब स्टार्टिंग मैंने यूट्यूब किया था उस टाइम आपको मैप पढ़ा रहा था। यानी मैप का सीधा सीधा मतलब ये है कि जब मैंने आपको स्टार्ट किया था वर्ल्ड विश्व भ्रमण मैंने आपको कराया था, उसमें 2-3 महाद्वीपों के बारे में मैंने आपको क्वेश्चन कराया था। तो वही चीज़ हम लोग आज आगे को देखेंगे और उसके अंदर हमने आज उत्तरी अमेरिका महाद्वीप देखना है, ठीक है। अब देखिए, इस महाद्वीप को पढ़ने के या किसी भी महाद्वीप को पढ़ने के दो तरीके हैं। या तो हम पूरा डिटेल से पढ़ें और हम हर एक चीज़ को ट्रेस करें और एग्जाम में वो चीज़ आए, लेकिन ये uksssc के एग्जाम में पॉसिबल नहीं होता कि ऐसी चीज़ें पेपर में पूछे, ठीक है। अगर आप uppsc state PCS के एग्ज़ाम देते हैं, बड़े एग्ज़ामों को अगर आप देते हैं, तो वहाँ आपको क्या आता है, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन, आपके ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। जैसे आपको पूरे महाद्वीप दे देगा, उत्तर से दक्षिण के क्रम में सेटल करो, आपको झील दे देगा, पूर्व से पश्चिम के क्रम में कौन सा अरेंजमेंट होगा, आपको पर्वत श्रेणियाँ दे देगा, नॉर्थ से साउथ के रीजन में कौन सा मतलब इसका अरेंजमेंट होगा। अब ये वनडे एग्जाम है, वनडे एग्जाम में इतना पढ़ना और समय को देखते हुए, क्योंकि समय हमारे पास कम है, समय का मतलब सिर्फ कितने दिन होंगे, नवंबर 15 तक लास्ट लास्ट में कराऊंगा आप लोगों को, तो आज से 45 दिन मान के चलिए, 45 से 50 दिन है। इसी दौरान हमने हर चीज़ कवर करनी है। तो एग्जाम ओरिएंटेड जो चीज़ें होंगी वो मैं आपको कराऊंगा और इसके भी लगभग 2 से 3 दो पार्ट इसके मैं कराऊंगा, एक वीडियो आज एक कल, तो हमारा दो वीडियोज़ में ये पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। आज आपको मैं सिर्फ इसके महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके एग्जाम में आ सकते हैं। कल उससे आगे सेकंड महत्वपूर्ण फैक्ट बताऊंगा। दोनों वीडियो अपने आप में इक्वली बेनिफिशियल आपके लिए हो सकते हैं अगर वो क्वेश्चन पूछेगा तो, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट इस महाद्वीप से रहते हैं। जल्दी से आप लोग मैप नहीं भी बनाते हैं तो अपने आप में मैप, अपने जो आपके पास मैप होगा उसको ट्रेस कर लीजिए, ठीक है। यानी विश्व में उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, नॉर्दर्न अमेरिका महाद्वीप देखिए, उसको जल्द से ट्रेस कर लीजिए। आपको ये पता होना चाहिए कि ये वेस्टर्न पोर्शन में पैसिफिक ओशन से घिरा है, यानी आपको इस साइड में प्रशांत महासागर दिखेगा, उसको हाईलाइट कीजिए। इसकी पूर्वी भाग में आपको अटलांटिक महासागर दिखेगा, ठीक है। यहाँ अटलांटिक महासागर दिखा, नीचे आपको कैरिबियन सागर दिखेगा, जहाँ आपको जमैका, वेस्ट इंडीज, क्यूबा वगैरह ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। इधर आपको मैक्सिको की खाड़ी दिखेगी, गल्फ ऑफ मैक्सिको, और यहाँ आपको कैलिफोर्निया की खाड़ी दिखेगी, गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया, ठीक है। इधर आपको हडसन की खाड़ी दिखेगी, गल्फ ऑफ हडसन, और इधर आपको डेविस जलसंधि दिखेगी, जो कि विश्व की सबसे चौड़ी जलसंधि अपने आप में है, ठीक है, डेविस जलसंधि। यहाँ आपको लेब्राडोर सागर दिखेगा, आपने लेब्राडोर डॉग का नाम भी सुना होगा ना, वो इसी के नाम पे पड़ा है, लेब्राडोर सागर। और इसी तरीके से आपको यहाँ आर्कटिक महासागर दिखेगा इस पोर्शन में, यहाँ ब्यूफोर्ट सागर दिखेगा, यहाँ अलास्का है, ये कनाडा है, ये यूएसए, ये मैक्सिको है। इससे नीचे के जो कंट्रीज हैं आपको कई दिखेंगे, होंडुरास दिखेगा, ग्यूटेमाला दिखेगा, आपको निकारागुआ दिखेगा, इस प्रकार के 7-8 छोटे छोटे देश हैं। इसके बाद जो लास्ट में पनामा आता है, पनामा के बाद पनामा नहर आती है, जो कि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप से अलग करता है। यानी अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछता है पनामा नहर किसको अलग करता है, पनामा नहर, ये क्या करता है, जैसे जो नॉर्दर्न अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका, इसके नीचे दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप होगा, मैप में देखना, यहाँ पे एक पनामा देश है, वहीं पे पनामा नहर बनी है जो कि उत्तरी अमेरिका यानी नॉर्दर्न अमेरिका को दक्षिणी अमेरिका यानी साउथ अमेरिका से अलग, को दक्षिण अमेरिका से अलग करता है, ठीक है, अमेरिका से अलग करता है। ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, पहला क्वेश्चन से अलग करता है। और ध्यान रखना, ये भी याद रखना, अगर ये किसी दो चीज़ों को अलग कर रहा है तो ये यहाँ से जुड़ा भी है, यानी ये पैसिफिक ओशन होगा पूरा का पूरा, ये कौन सा होगा, अटलांटिक ओशन। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि इन दो सागरों के बीच है, तो प्रशांत महासागर वो अटलांटिक महासागर को ये जोड़ता है। तो इसमें लिखो प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ता है, अटलांटिक महासागर से जोड़ता है, महासागर से जोड़ता है। कौन जोड़ता है? पनामा नहर जोड़ती है, ठीक है, जोड़ता है। ये आपको ध्यान रखना होगा कि इन दोनों को। अब आप कहोगे सर एक को जोड़ रहा है एक को अलग कैसे कर रहा है? देखिए सेपरेट करने का मतलब क्या है, अब वहां से दोनों की बाउंड्री अलग हो जाएगी। यानी अगर ये यहाँ अगर आप लोग ये देखेंगे इस पोर्शन को, यहाँ पनामा देश है, इसके यहीं पे एक पनामा मतलब ये नहर बनी हुई है, उससे दूसरा जो महाद्वीप है यानी जो दूसरा अपना दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है वो सेपरेट हो जाता है। अब जुड़ता कैसे है, पानी का गलियारा है, बताओ पानी, अब यहाँ पे नहर बनी हुई है जो पनामा नहर है, यहाँ पानी है, यहाँ पानी, इसमें भी पानी होगा, तो आपस में क्या हो जाएंगे, लिंक हो जाएंगे। तो इस प्रकार से एक दूसरे को क्या करता है, जोड़ता है, ठीक है। तो पनामा नहर के बारे में ये पता होना चाहिए। अब देखिए उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के बारे में, इससे पहले कि मैं आपको इन सब चीज़ों के देखो हमने क्या क्या इस महाद्वीप में पढ़ना है। ये जो पोर्शन है ये वाला, ये पूरा का पूरा पोर्शन, ठीक है, पश्चिमी कार्डिलेरा कहलाता है। क्या कहलाता है? वेस्टर्न कार्डिलेरा, यानी पश्चिमी पर्वत श्रेणियां। यहाँ आपको बहुत सी पर्वत श्रेणियां मिलेगी, तट पर्वत श्रेणी, यहाँ रॉकी पर्वत श्रेणी आपको यहीं दिखेगी, इधर आपको पूरा रॉकी पर्वत, सियरा नेवादा पर्वत श्रेणी दिखेगी आपको, ठीक है। और यहाँ आपको एक अलास्का में एक पर्वत श्रेणी मतलब दिखेगी, माउंट मैकिनले दिखेगी, जो कि अभी भी सक्रिय ज्वालामुखी यानी ज्वालामुखी की घटनाएं वहाँ पे होती रहती हैं। और इस महाद्वीप की सबसे ऊंची क्या है, वो चोटी है, वो हम लोग पढ़ेंगे। इसके अलावा ये वाला पोर्शन है पूर्वी अल्पेशियन पर्वत, यानी पूर्वी भाग जो है इसका इधर का पोर्शन, ठीक है, ये मैं आपको पढ़ाऊंगा। इस वाले पोर्शन को बोलते हैं कैनेडियन शील्ड। कैनेडियन शील्ड मतलब कनाडा का शील्ड है। कैनेडियन शील्ड का ये मतलब होता है कि इस वाले भाग को कहते हैं। और यहाँ बहुत से धातु पाए जाते हैं और सोना वगैरह, चांदी, सोना, प्लेटिनम, बहुत महत्वपूर्ण और कीमती धातु का ये क्षेत्र है, ये कैनेडियन शील्ड। यानी हमने तो तीन भागों में इसको पढ़ना है। एक तो हमने क्या पढ़ना है इसमें, पश्चिमी कार्डिलेरा में कौन कौन सी पर्वत श्रेणियाँ आती हैं और उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के अंदर कौन सी पर्वत श्रेणी आएंगी और किस देश में पढ़ेंगी, एक ये पढ़ना है। एक हमने अल्पेशियन पर्वत श्रेणी के बारे में पढ़ना है, उसका कौन सा भाग है, और एक कैनेडियन शील्ड के बारे में। इसी के तहत हम यहाँ ग्रेट लेक्स के बारे में पढ़ेंगे, यानी जो महान झील जिनको कहा जाता है। ग्रेट लेक के अंदर से क्वेश्चन आता है आपका कि कौन सा लेक ग्रेट लेक का एग्जाम्पल नहीं है, महान झील का एग्जाम्पल नहीं है, वो भी मैं आपको समझाऊंगा, उससे भी क्वेश्चन पेपर में पूछता है आपसे। और ये डेविस जल संधि है जो कि विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि बताई जाती है, और ये किसको सेपरेट करती है, देखिए ये पूरा भाग जल संधि का है। ये डेविस जल संधि इसको ग्रीनलैंड को किससे अलग कर देगी, कनाडा से या उत्तरी अमेरिका को, ठीक है। डेविस जल संधि भी हम पढ़ेंगे। और साथ ही साथ ये याद रखना हमेशा, ये जो पोर्शन है अलास्का का, ये हालांकि किसके साथ जुड़ा है, उत्तरी अमेरिका के महाद्वीप, और ये सेपरेट किससे हो रहा है, यहाँ एशिया का भाग आ जाएगा। अपने मैप में देखना, यहाँ एशिया वाला पोर्शन आ जाएगा, यहाँ पे बेरिंग जल संधि होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेरिंग जल संधि किस किस को अलग करती है, अलास्का को किससे करेगी, एशिया महाद्वीप से, क्योंकि यहाँ से एशिया टच होने लग जाएगा। और जो बीच बीच में गलियारा टाइप का जल संधि का, बेरिंग जल संधि, वो किस किस को अलग करती है, अलास्का को एशिया से। तो क्वेश्चन लिख लो, बेरिंग जल संधि किसको अलग करती है, अलास्का को एशिया से अलग करती है। मैप में ट्रेस करो। दूसरा लिखो, डेविस जल संधि के आगे डैश करके लिखो विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि जो कि ग्रीनलैंड और उत्तरी अमेरिका या कनाडा को एक दूसरे से सेपरेट करती है। देखो ग्रीनलैंड और उत्तरी अमेरिका को एक दूसरे से सेपरेट कर रही है, ठीक है। बाकी ये मैक्सिको की खाड़ी है, ये कैलिफोर्निया की खाड़ी है, ये सब चीजें हैं। ये तो एक बेसिक आइडिया था आपका। और यहाँ हडसन की खाड़ी दिखाना। अब देखना आज की क्लास जो आ रही है, इसके बाद जो कल की क्लास आएगी उसमें आपको बेसिकली इसके महत्वपूर्ण फैक्टर आपको देखने को मिलेंगे। कौन सी ग्रेट लेक के एग्जाम्पल हैं, यहाँ कौन कौन सी जल संधियाँ हैं, यहाँ पे कौन कौन से पर्वत हैं, और इसके अलावा यहाँ कौन सी झीलें हैं, कौन सी नदियाँ इस महाद्वीप में बहती हैं। और वनडे एग्जाम बेस्ड अगर आप एग्जाम देते हैं, आपको मैं पहले बता देता हूँ कि क्या क्या क्वेश्चन आता है। या तो झील पूछता है, या पर्वत का नाम पूछेगा, ठीक है, या नदी का नाम पूछेगा, या कोई जलप्रपात वगैरह पूछेगा, या कोई ऐसा शहर या ऐसी खान विश्व में जो प्रसिद्ध है किसी चीज़ के उत्पादन के लिए, या फिर कोई घास के मैदान वगैरह, ये सब चीज़ें पूछता है। इसके अलावा कुछ नहीं पूछता है, ठीक है। इसको नोट करने के बाद सबसे पहले आप लोग लिखिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ प्रशांत महासागर है, ठीक है, प्रशांत महासागर आपने लिखना है। ये बेरिंग जल संधि है, इसको मैं इरेज कर रहा हूँ, आप लोग बेरिंग जल संधि दिखाना क्योंकि मेरे को ये वाला स्पेस चाहिए, ठीक। अब देखो कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट फैक्ट लिखते हैं और कल मैं आपको नेक्स्ट क्लास में इसकी झील पर्वत वगैरह सब करा दूंगा, ठीक है, महत्वपूर्ण तथ्य। और कोशिश करूंगा कि कल ही ये क्या हो जाए, कंप्लीट हो जाए। कल नहीं होगा तो फिर एक क्लास और लेगी, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट इस महाद्वीप से बनते हैं। ये कंप्लीटली उत्तरी गोलार्ध में है, कौन सा, ये उत्तरी गोलार्ध, और कंप्लीटली किस में है ये, पश्चिमी गोलार्ध में। पश्चिमी गोलार्ध में कौन है ऐसा? अगर कभी ये आता है कि इसमें से कौन सा महाद्वीप कंप्लीटली उत्तरी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध में अवस्थित है, तो आप लोगों का सीधा सीधा आंसर क्या होना चाहिए, उत्तरी अमेरिका। इसका क्या मतलब हुआ, देखिए अगर ये ग्लोब है, सपोज इसको ग्लोब मानते हो आप, तो ग्लोब के बीचों बीच एक लाइन जाती है जिसको 0 डिग्री लाइन कहते हैं, यानी विषुवत रेखा, जो कि पृथ्वी को दो बराबर भागों में नॉर्थ पोल और नॉर्थ और साउथ में सेपरेट करती है, ठीक है।
इसी प्रकार से एक और लाइन होती है जिसको देशांतर लाइन कहते हैं, जो कि ये 0 डिग्री है, जो कि इसको ईस्टर्न पोर्शन और वेस्टर्न पोर्शन में सेपरेट करती है, पूर्वी और पश्चिमी भाग में। तो जो कंट्री यहाँ होगी इस वाले पोर्शन में तो उसको बोलते हैं, पूरे इधर अगर फैली है तो उत्तरी दक्षिणी गोलार्ध, इधर फैली है तो उत्तरी गोलार्ध, और सिर्फ इसमें फैली है तो इसको क्या बोलेंगे, है तो उत्तरी गोलार्ध और पूर्वी गोलार्ध, क्योंकि ये पूर्व का पोर्शन है ईस्टर्न। और ऐसी जो यहाँ पे इस वाले भाग में होगी है तो उत्तरी, इसके कंपैरिजन में देखोगे तो उत्तर में है, नॉर्थ में, और इधर के कंपैरिजन में देखोगे वेस्ट, तो ये हो गया इधर है अमेरिका, यूएसए महाद्वीप, ठीक है, ये मतलब ये क्या कहते हैं उत्तरी अमेरिका। तो इसीलिए मैंने लिखा है उत्तरी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध क्यों, इस लाइन के ऊपर है, पश्चिमी गोलार्ध इस लाइन से इधर है, तो इसीलिए क्या लिखा गया है इसको उत्तरी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध। तो इस महाद्वीप की लोकेशन क्या है, पहला क्वेश्चन ये पता होना चाहिए, ठीक है। दूसरा पनामा नहर मैंने आपको बता दिया। तीसरा एक अलग फैक्ट है, इस महाद्वीप का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? सर्वोच्च शिखर यानी सबसे ऊंची पर्वत चोटी अगर इस महाद्वीप की पूछता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसका नाम है माउंट मैकेनले। क्या लिखोगे? माउंट मैकेनले, MT लिख दिया मैंने, ठीक है, कैनले, माउंट मैकेनले इसकी सर्वोच्च चोटी जो कि अलास्का में पड़ती है। कहाँ पड़ती है? अलास्का। ये कहाँ पड़ता है? अलास्का में पड़ता है माउंट मैकेनले, ध्यान रखना। और ये अलास्का पता है किसका पार्ट है? यूएसए का, संयुक्त राज्य अमेरिका। अब यूएसए है इधर, यहाँ कनाडा है, आप ये मत सोचना कि कनाडा का भाग है, ये है यूएसए का पार्ट, क्योंकि इसमें अधिकार अभी किसका है? यूएसए का। माउंट मैकेनले इसकी सर्वोच्च चोटी है, इसको ध्यान रखना। और ये अभी इसका जो नाम है माउंट देनाली कर दिया गया है। किसका? इसका न्यू नेम लिखो Mount Denali, new name Mount Denali, Mount Denali इसका नाम हो चुका है, लगभग 3-4 साल पहले इसका नाम हो गया था, माउंट देनाली इसको कर दिया गया। और ये माउंट मैकानले सक्रिय ज्वालामुखी का एग्जाम्पल है। इसका क्या मतलब है? इसमें जो ज्वालामुखी की घटनाएं हैं अभी भी हो रही हैं, सक्रिय ज्वालामुखी का क्या है एग्जाम्पल है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। तो सर्वोच्च शिखर अगर आपसे पूछता है नॉर्दर्न अमेरिका महाद्वीप का तो माउंट मैकेनले, या क्वेश्चन पूछेगा विश्व के प्रसिद्ध जो माउंट मैकेनले है जो अभी भी सक्रिय ज्वालामुखी वो किस देश में है? यूएसए के अलास्का में अवस्थित है या उत्तरी महाद्वीप अमेरिका महाद्वीप में है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट और फैक्ट है, जैसे ये मैक्सिको की खाड़ी है, ये मैक्सिको की खाड़ी है, ये पूरा का पूरा पूर्वी पोर्शन है, ठीक है। ये मैक्सिको की खाड़ी और एक कैरिबियन सागर है। अब चक्रवात आते हैं यानी साइक्लोन आते हैं, आप लोगों ने नाम सुना होगा साइक्लोन। अब आपको एक क्वेश्चन और बता देता हूं कि साइक्लोन के नाम किस जगह पे क्या है, ये भी पेपर में आपसे वनडे एग्जाम में पूछता है। तो मैं एक कराऊंगा, आपको बाकी सेपरेट करने हैं। आप खुद अभी के आज के आज नोट करोगे या कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताओगे कि जो एशिया महाद्वीप है जापान के आसपास साइक्लोन को क्या नाम बोला जाता है, फिलीपींस के आसपास साइक्लोन का क्या नाम होता है, ऑस्ट्रेलिया में साइक्लोन को क्या बोला जाता है, और इस भाग का मैं बता रहा हूं, ठीक है। आपको खुद नोट करके कमेंट करने हैं। तो अगला क्वेश्चन लिखोगे, क्या लिखो, मैक्सिको की खाड़ी के चक्रवात किस नाम से जाने जाते हैं? Hurricane plus tornado. क्या कहते हैं? Hurricane plus tornado. यहाँ जो चक्रवात आते हैं इनका नाम है हरिकेन प्लस टॉर्नेडो, ठीक है। तो अगला फैक्ट लिखो, मैक्सिको की खाड़ी के पास आने वाले चक्रवातों के नाम क्या हैं, यानी मैक्सिको की खाड़ी के पास आने वाले चक्रवातों के नाम, मैक्सिको की खाड़ी। ये सिर्फ महत्वपूर्ण फैक्ट अभी करा रहा हूं, ठीक है, अब बाकी डिटेल्स में इसको अगली वीडियो में कराऊंगा जो आपको समझाने वाला होता है। मैक्सिको की खाड़ी के पास जो चक्रवात आते हैं, जो चक्रवात आते हैं, साइक्लोन आते हैं, उनका नाम क्या है? एक को बोलते हैं टोर्नेडो या हरिकेन, ठीक है। ये हरिकेन प्लस टोर्नेडो लिखो, हरिकेन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है हमेशा के लिए, टोर्नेडो, हरिकेन प्लस टोर्नेडो, ठीक है, हरिकेन प्लस टोर्नेडो बोला जाता है किनको? चक्रवातों को बोला जाता है। मैक्सिको की खाड़ी पास टोर्नेडो या टार्नेडो जो भी लिखते हो, ठीक है, टार्नेडो लिख दो, टोर्नेडो लिख दो, जो भी लिखते हो, इस पोर्शन पे जो चक्रवात आते हैं, साइक्लोन आते हैं, उनको बोला जाता है हरिकेन प्लस टोर्नेडो। आपको क्या करना है, एशिया महाद्वीप में जापान के आसपास, फिलीपींस के आसपास या ऑस्ट्रेलिया के आसपास जो चक्रवात आते हैं, क्या करना है, उनके नाम लिखते हैं। अब आपको क्या करोगे, सीधे सीधे समझ नहीं आता है तो गूगल करोगे और उसमें ये लिखोगे विश्व के प्रसिद्ध चक्रवातों के नाम, यानी किस जगह क्या चक्रवात आते हैं उनके नाम करके नोट करके कमेंट सेक्शन में बताने की जिम्मेदारी आपकी होगी, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से बनने की बहुत ज्यादा विश्व भूगोल में संभावनाएं रहती हैं। अब देखो, अलग अलग भागों में मैंने आपको घास के मैदान पढ़ाए थे। जिसने भी मेरी पुरानी वीडियोस देखी होंगी, डाउन्स घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं, मरे और डार्लिंग नदियाँ किस महाद्वीप में बहती हैं, इसी के अलावा आपका कई इस प्रकार के घास के मैदान मैंने आपको पुरानी विश्व भूगोल की वीडियोस में बताई थी, जो मैंने 11-12 वीडियोस कराई हैं। NCERT भूगोल या विश्व भूगोल करके मैंने एक फोल्डर बनाया होगा, उसमें मैंने आपको सब पढ़ाया था। उसी प्रकार से यहाँ भी कुछ घास के मैदान पाए जाते हैं जिनको बोलते हैं पेयरी घास के मैदान। मोस्ट इंपोर्टेंट है वो घास के मैदान मैंने आपको कराए हैं। घास के मैदानों के नाम आते हैं, तो यहाँ के शीतोष्ण घास के मैदान क्या कहलाते हैं? पियरी शीतोष्ण घास मैदान, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। शीतोष्ण घास के मैदान क्या कहलाते हैं यहाँ? पियरी। अब आपसे क्या पूछेगा मैच करने के लिए। अब अभी के अभी आज के आज ये आपका काम फिर से होगा, विश्व के अलग अलग भागों में पाए जाने वाले घास के मैदानों के नाम नोट करोगे एक जगह। अगर पुरानी चीज नहीं है तो बहुत मतलब आप लोग पीछे चल रहे हैं, अगर अपडेट हो सब चीज आती है, इसको भी कमेंट करके सेक्शन में बताओगे। पियरी के अलावा डाउन्स घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं, इसके अलावा अर्जेंटीना में पाए जाने वाले घास के मैदानों को क्या कहते हैं, ये सब के सब नोट करने हैं। कौन सा शीतोष्ण यानी ठंडे इलाकों में पाए जाते हैं, ये सब पता होना चाहिए। पियरी घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? उत्तरी अमेरिका में, नॉर्दर्न अमेरिका में, ठीक है। इसके साथ साथ अलग अलग घास के मैदानों को नोट करके लिखोगे, शीतोष्ण घास के मैदान और साथ साथ ही यहाँ के चक्रवातों के नाम आपको मैंने बता दिए। अब देखो, इसका एक बहुत फेमस शहर है जिसका नाम अमेरिका में है डेट्रॉइट, यानी मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना। यहाँ कहीं एक शहर पड़ता है यूएसए में डेट्रॉइट, वो किस चीज के उत्पादन के लिए फेमस है? कार उत्पादन के लिए। विश्व का सबसे प्रसिद्ध शहर जो कि कार उत्पादन के लिए जाना जाता है उसका नाम है डेट्रॉइट, ठीक है। यूएसए का डेट्रॉइट शहर किस चीज के लिए जाना जाता है? डेट्रॉइट ये जाना जाता है अपने आप में कार उत्पादन के लिए, यानी कार निर्माण का प्रमुख केंद्र विश्व में है, कार निर्माण का प्रमुख केंद्र कार निर्माण का, अभी तो सिर्फ महत्वपूर्ण फैक्ट बता रहा हूं, ठीक है, बाकी तो कल बताऊंगा ही बताऊंगा। प्रमुख केंद्र है कार निर्माण का, कौन सा? डेट्रॉइट। कहाँ पड़ता है? यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में, ठीक है, ये देश में पड़ता है, ये डेट्रॉइट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इसी तरीके से एक बहुत फेमस शहर है मॉन्ट्रियल। क्या लिखोगे? मॉन्ट्रियल शहर। ये मॉन्ट्रियल शहर पड़ता है कनाडा में। कहाँ पड़ता है? कनाडा में। और ये किस चीज़ के लिए जाना जाता है? कागज उद्योग हेतु विश्व प्रसिद्ध। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है सब के सब, कागज उद्योग हेतु ये विश्व प्रसिद्ध शहर है मॉन्ट्रियल, कनाडा में पड़ता है, मोस्ट इंपोर्टेंट करना। इसी प्रकार से आपको एक और चीज़ बताता हूँ, यहाँ दो प्रकार की जलधाराएं बहती हैं, ये भी मैं आपको करा चुका हूँ, जिसको याद होगा। जो विश्व के प्रसिद्ध ठंडी और गर्म जलधाराओं के नाम आपको नोट करने हैं तो करने, मैं तो नहीं कराऊंगा क्योंकि मैंने कराया है, मैंने कल भी आप लोगों से कहा उस वीडियो को देख लेना, उन वीडियोस को। तो विश्व के प्रसिद्ध ठंडी व गर्म जलधाराओं के नाम लिखोगे तो क्या लिखना है आपने, एक और काम होगा, एक जगह नोट करो, याद है तो अच्छी बात है। विश्व के प्रसिद्ध ठंडी व गर्म जलधाराओं के नाम, ठंडी व गर्म जलधाराओं के नाम। और क्वेश्चन क्या पूछेगा अभी बता देता हूं, इनमें से कौन सी एक ठंडी जलधारा है, इनमें से कौन सी एक गर्म जलधारा है। नहीं अगर आता है तो पुरानी वीडियो देख के देख लो, विश्व भूगोल में किसी न किसी वीडियो में आपको मैंने गर्म जलधाराओं, ठंडे जलधाराओं के बारे में पढ़ाया होगा, पढ़ना तो आपको है ही, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। तो इसी क्रम में मैं आपको यहाँ पे इसलिए इसका जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में दो प्रसिद्ध जलधाराएं बहती हैं। इस भाग से आती है लेब्राडोर की ठंडी जलधारा जो कि ऊपर से नीचे की ओर बहती है, और यहाँ से बहती है गर्म स्ट्रीम की गर्म जलधारा। तो दोनों की दोनों कहाँ बहती हैं? अटलांटिक महासागर में। तो ध्यान रखना लेब्राडोर की ठंडी है और गल्फ स्ट्रीम की गर्म जलधारा, तो ध्यान रखना ये लेब्राडोर की ठंडी है, ध्यान रखना ठंडी जलधारा, ठीक है, ये मैच करने को पूछता है। जबकि गल्फ स्ट्रीम की क्या है? गर्म जलधारा है, गल्फ स्ट्रीम की गर्म जलधाराएं हैं, ठीक है, गर्म जलधारा। ये मैंने बहुत अच्छे से आपको मैप के साथ कराया था, जो पुराने स्टूडेंट हैं वो सब लोग, वो सबको पता होगा, उनके मुंह जमानी ये उंगलियों में नाच रही होंगी जलधाराएं, सारा का सारा उनको याद होगा कौन सी ठंडी बताई थी, कौन सी गर्म बताई थी। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व में जलधाराओं के नाम, विश्व में घास के मैदानों के नाम, विश्व में प्रसिद्ध चक्रवातों के नाम, तीन के तीन आज ही क्या होनी चाहिए आपके कंप्लीट होना चाहिए। तो ये इस पोर्शन पे क्या होती है, बहती है, इनके भी आपको क्या करने हैं, नाम याद रखने हैं, ठीक है। अब देखो जैसे भारत में मैंने आपको कल एक चीज पढ़ाई थी, बेंगलोर को भारत की सिलिकॉन घाटी बोला जाता है। सिलिकॉन घाटी क्यों उससे कंपैरिजन करते हैं? क्योंकि सिलिकॉन वैली एक सिलिकॉन घाटी पड़ती है सैन फ्रांसिस्को में, ठीक है, सैन फ्रांसिस्को इस पोर्शन में पड़ेगा। वहां सिलिकॉन वैली कहाँ पड़ती है? सैन फ्रांसिस्को में। क्यों जानी जाती है? कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर उद्योग के लिए उसका अपने विश्व में प्रसिद्ध है। तो याद रखना इसको, सिलिकॉन वैली कहाँ है, क्वेश्चन लिखो। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिलिकॉन वैली, ये आज सिर्फ महत्वपूर्ण फैक्ट है, ठीक है। सिलिकॉन वैली ये पड़ती है सैन फ्रांसिस्को में, सैन फ्रांसिस्को में, ठीक है। और ये क्यों प्रसिद्ध है सिलिकॉन वैली? ये है कंप्यूटर प्लस सॉफ्टवेयर उद्योग के लिए, यानी कंप्यूटर प्लस सॉफ्टवेयर उद्योग के लिए विश्व प्रसिद्ध सिलिकॉन वैली किस देश में पूछता है, तो आप हमेशा याद रखना सैन फ्रांसिस्को जो अमेरिका में पड़ता है, वहां इसका क्या है अपने आप में स्थान है। अगला क्वेश्चन देखो, इतना हो गया। अब देखिए ये क्वेश्चन तो पेपर में आता है, इसीलिए बेंगलोर को भारत में सिलिकॉन वैली बोला जाता है, क्योंकि भारत में बेंगलोर क्या है अपने आप में एक प्रकार से कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर उद्योग का प्रमुख केंद्र, यानी इलेक्ट्रॉनिक उद्योग का सबसे प्रमुख केंद्रों में से एक है, ठीक है। ये भी आपको पता होना चाहिए। अब देखो प्रसिद्ध कुछ और चीजें मैं आपको बताता हूँ। एक इसी में एक शहर है क्यूबेक, कनाडा में। तो कभी कभी क्वेश्चन क्या पूछ देता है, कौन सा देश के अंदर देश का एग्जाम्पल है, तो लोगों को ये कंफ्यूज हो जाता है कि क्वेश्चन क्या पूछ दिया इसने। मैं आपको बताता हूं, कनाडा का एक शहर है क्यूबेक, कनाडा का एक शहर क्या है क्यूबेक, कहां पड़ता है? कनाडा में। अब इसमें क्या है मैं आपको बताता हूं, इसमें जो लोग हैं ये फ्रेंच भाषी रहते हैं, फ्रेंच भाषाई, यानी यहाँ के जो लोग हैं फ्रेंच भाषाई हैं, तो ये अदर कनाडा से अलग भाषा बोलते हैं। तो इसीलिए कनाडा में, कनाडा के अंदर कनाडा जो देश है उसने इसको देश का दर्जा दे दिया, यानी देश के अंदर देश का एग्जाम्पल हो गया, क्योंकि अलग भाषा है तो देश के अंदर देश का एग्जाम्पल दे रखा है, देश के अंदर देश का दर्जा, अंदर देश का दर्जा, ठीक है। किस शहर को है? क्यूबेक को। इसको भी आप लोग क्या करोगे, ध्यान रखोगे, ठीक है। क्यूबेक को क्या है, देश के अंदर देश का दर्जा। अगला क्वेश्चन जो आपने लिखना है इसी प्रकार से एक मोस्ट इंपोर्टेंट है, सुलिवान की खाने किस चीज के लिए प्रसिद्ध हैं? अति इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सुलिवान की खाने किस चीज के लिए प्रसिद्ध हैं? ऐसी तो क्वेश्चन पूछता हूँ पेपर में, सुलिवान खाने, क्योंकि समय कम है, पढ़ाना ज्यादा है, इसीलिए मुझे ऐसे पढ़ाना पड़ रहा है, वरना मैं इसको पूरा डिटेल से समझाता। फिर भी सेकंड वीडियो में मैं आपको कई चीज़ें इसकी बताऊंगा जो आपको मैप से ही याद हो जाएंगे, ठीक है। आज तो मैंने आपको सिर्फ महत्वपूर्ण फैक्ट करा रहा हूँ। सुलिवान खाने किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है? सीसा प्लस जस्ता, यानी जुड़वा खाना बोलते हैं इसको, सीसा और जस्ता की खान है जो कि विश्व की सबसे बड़ी खान है और एक कनाडा में पड़ती है इस पोर्शन पे, यानी ये जो ये वाला पोर्शन है ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत है कनाडा का, ये वाला, यहाँ पे क्या है सुलिवान खान कहाँ है? कनाडा में। कनाडा में कहाँ है? ब्रिटिश प्रांत में है कनाडा के, ब्रिटिश कोलंबिया बोलते हैं उसको, ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत में, ठीक है, ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत में। और इस सुलिवान खान क्यों जानी जाती है विश्व में? अपने आप में सीसा प्लस जस्ते की खान है, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना इसको, सीसा प्लस जस्ता की खान, जस्ता हेतु क्या है बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है और ये विश्व की सबसे बड़ी खानों में से एक है सुलिवान खान। कहाँ पड़ती है? कनाडा में, ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत में, ठीक है। इसी प्रकार से आप लोगों ने वेस्ट इंडीज नाम सुना होगा, ये कैरिबियन भाग में अनेक द्वीप समूह है, इन द्वीप समूह का जो कंबाइंड रूप है उसको बोला जाता है वेस्ट इंडीज, ठीक है। उन्हीं में से एक बहुत फेमस जगह है जमैका, जो क्रिकेट वगैरह देखते हैं उन लोगों को पता होगा जमैका किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है विश्व में? केला उत्पादन हेतु।
जमैका क्यों प्रसिद्ध है? केला उत्पादन हेतु। क्या है? विश्व प्रसिद्ध है जमैका, ठीक है। इसको भी आप लोगों ने क्या करना है, ध्यान रखना है। इसी प्रकार से एक छोटा सा द्वीप देश है क्यूबा, विश्व में चीनी का उसका क्या कहते हैं, कटोरा। क्यूबा, क्यूबा का नाम सुना होगा आपने। क्यूबा किस चीज के लिए जाना जाता है? विश्व में चीनी का कटोरा बोला जाता है इसको, चीनी का कटोरा अगर किसी को बोला जाता है तो वो क्या है, क्यूबा है, ठीक है। इसको भी आप लोगों ने क्या करना है, ध्यान रखना है। इसी तरीके से मैक्सिको विश्व में चांदी उत्पादन में प्रथम है, ठीक है। ये जो पोर्शन है मैक्सिको, मैक्सिको विश्व में चांदी उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है। मैक्सिको चांदी उत्पादन हेतु प्रसिद्ध, चांदी उत्पादन हेतु प्रसिद्ध, क्योंकि वनडे एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा तो आपका इससे बाहर नहीं पूछेगा वो, क्योंकि ऐसी चीजें वो पूछता है। अब इतने डीप स्टडी नहीं तो इसमें आपको यकीन नहीं करोगे, ये वाला पोर्शन जो है पूरे द्वीपों से भरा है, ये इधर ये पूरा द्वीप ही द्वीप है, यहाँ पूरे पर्वतों से भरा है ये वाला पोर्शन। तो इतना आप नाम कैसे याद करोगे बताओ। अब अनावश्यक हुआ पढ़ाना भी, इतना मैं पढ़ा दूँ और आपका पेपर में क्वेश्चन इतना टाइम यहाँ निकल गया, तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, महत्वपूर्ण फैक्ट जो होंगे वो करा रहा हूँ। हाँ, एक और चीज़ है, जैसे कल किसी ने कॉमेंट लिखा था, सर जब आप नया बैच शुरू करोगे, नए लोगों को पढ़ाओगे, यानी आप लोग बीपीडीओ वीडियो या पटवारी का जब एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा, जब नए सिरे से मैं पढ़ाऊंगा, नए सिरे से का मतलब उन बच्चों को जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं, यानी स्टार्ट कर रहे हैं वो, और जो अभी अंडर ग्रेजुएशन है या बीएससी या बीए या 12th वगैरह के एग्जाम दे रहे हैं, तो आगे आने वाले एक साल 6 महीने 8 महीने बाद में जब नया बैच शुरू करूंगा, वो टोटली आपका क्या होगा, डीप स्टडी रिलेटेड होगा। और वो ऐसा होगा कि एक बार आप पढ़ोगे तो आपको ज़िंदगी में दोबारा कहीं पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। यानी आप किताबों को पढ़ोगे, मेरी क्लास कंप्लीट करोगे तो आपका काम बहुत आसानी से क्या होगा, बन जाएगा, आपको कहीं कुछ पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप उसके बाद किसी भी एग्जाम को, स्टेट पीसीएस लेवल तक के एग्जाम को बहुत अच्छे से क्या कर सकते हैं, प्रीलिम्स लेवल के एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, क्योंकि मेंस का एग्जाम कराना इस मंच से पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब देखिए मैक्सिको किस चीज़ के लिए जाना जाता है? विश्व में चांदी उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है, और विश्व में सर्वाधिक क्या होता है, ये वहां पे लगभग चांदी का उत्पादन होता है, ठीक है। अब आपको मैं बताता हूं एक मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना इसको, बूटे की खान, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना बूटे की खान। क्या करोगे, बूटे की खान किस चीज के लिए जानी जाती है? बूटे की खान, विश्व में बूटे की खान किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? पहले तो ये पता होना चाहिए कि बूटे की खान कहाँ पड़ती है, यूएसए के मोंटाना राज्य में, यानी ये पड़ती है यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का एक राज्य है, उसका नाम है मोंटाना। सब मैप में ट्रेस करो सब मिल जाएगा मोंटाना राज्य में, ठीक है। सब मैप में ट्रेस करो, इजीली आपको याद हो जाएगा। और ये बूटे की खान है विश्व में तांबे की सबसे बड़ी खान, ठीक है, तांबे की सबसे बड़ी खान, तांबे की सबसे बड़ी क्या है, खान है, ठीक है। विश्व में तांबे की सबसे बड़ी खान कौन सी है? बूटे की खान। इसको भी आप लोगों ने ध्यान रखना है, ठीक है। वुड बफेलो नेशनल पार्क के बारे में क्वेश्चन पूछता है आपसे, कहाँ है? ये कनाडा में है, इसको भी ध्यान रखना। विश्व का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है वुड बफेलो नेशनल पार्क। ये ऐसे तो क्वेश्चन आते हैं पेपर में, Wood Buffalo National Park, national park ये पड़ता है आपका कनाडा में, ठीक है। वुड बफेलो नेशनल पार्क कहाँ पड़ता है? कनाडा में, जो कि विश्व का सबसे बड़ा पार्क है और ये अल्बर्टा प्रांत है इसका, वहां पड़ता है कनाडा के अल्बर्टा। खाली आपको कनाडा याद रखना है, ठीक है, अल्बर्टा प्रांत स्टेट, ठीक है। और ये विश्व सबसे बड़ा लिख दो इसमें, सबसे बड़ा। इसी प्रकार से आप लोगों ने एक नाम सुना होगा येलो स्टोन नेशनल पार्क, ये कहाँ पड़ता है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। और ये सब के सब गीजर के लिए जाने जाते हैं। गीजर का क्या मतलब होता है, जैसे ये जो पोर्शन है अमेरिका, ये मतलब इस महाद्वीप का, यहाँ क्या है ना, अभी भी ज्वालामुखी की क्रियाएं होती है, क्योंकि ये जो प्रशांत महासागर की प्लेट है और ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की जो प्लेट है, ये आपस में जब टकराती है, नीचे प्लेटों को टकराने से, टकराहट से कंपन उत्पन्न होता है और वहाँ पृथ्वी की आंतरिक हलचलों के कारण, आंतरिक गतिविधियों के कारण इस पोर्शन पे अभी भी सक्रिय ज्वालामुखी आते हैं। तो कभी क्या क्या होता है कि धरातल के अंदर इतनी ज्यादा गर्मी हो जाती है, जो पृथ्वी के अंदर का पानी है वो वाष्प के रूप में उबलते हुए क्या करता है, धरती पे आ जाता है, जिसको गीजर बोलते हैं, ठीक है। तो इस भाग में बहुत ज्यादा गीजर हैं, इसको मैं आपको कल समझाऊंगा कि क्या होता है। तो आप लोग लिखो Yellowstone national park, Yellowstone national park ये कहाँ पड़ता है? यूएसए में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। इसको भी आप लोगों को क्या करना है, ध्यान रखना है, ठीक है। येलो स्टोन नेशनल पार्क कहाँ है? इसमें यूएसए में। अब आता है एक शहर विनिपेग, जो कि कहाँ पड़ता है? कनाडा में, जिसको कि विश्व में किस चीज़ का कटोरा कहा जाता है? विनिपेग को गेहूं की मंडी कहा जाता है इसको, ठीक है। कटोरा नहीं, विनिपेग गेहूं की मंडी कहा जाता है इसको, कनाडा में है, बहुत फेमस है गेहूं के लिए। इसको क्या बोला जाता है? गेहूं की मंडी, ये भी ध्यान रखना। विनिपेग को क्या बोला जाता है? गेहूं की मंडी, जो कि कहाँ पड़ता है? अपने आप में कनाडा में पड़ता है। ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा पेपर में पूछा जाता है। विनिपेग को क्या बोला जाता है? गेहूं की मंडी, विश्व की गेहूं की मंडी लिख देना, विश्व की गेहूं की मंडी किस शहर को बोला जाता है? विनिपेग को बोला जाता है, ठीक है। न्यूयॉर्क जो शहर है यूएसए का, विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह वहीं पर है, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह अगर कहीं है, और ये जो अमेरिका के शहर है ना, सब इस पोर्शन में दिखेंगे आपको, बैक टू बैक दिखेंगे, Washington DC, New York, Detroit, ये सब यहाँ दिखेंगे, शिकागो वगैरह। विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह पोर्ट बड़ा बंदरगाह कौन सा शहर है, किस शहर में? न्यूयॉर्क में। इसको भी आपने क्या करना है, ध्यान रखना है। न्यूयॉर्क में सबसे बड़ा क्या विश्व का बंदरगाह है। शिकागो किस चीज़ के लिए जाना जाता है? विश्व के सबसे बड़े रेलवे जंक्शन के लिए, बहुत फेमस है शिकागो। शिकागो विश्व का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन यही होगा, बैक टू बैक दिखना सारे के सारे शहर। विश्व का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन, ठीक है, रेलवे जंक्शन कहाँ है? शिकागो में है। इसको भी आप लोगों ने नोट करना है, ठीक है। अब आता है आपका ऑन्टेरियो, मोस्ट इंपोर्टेंट, विश्व की सबसे बड़ी सोने की खान कहाँ है? ऑन्टेरियो कनाडा में। तो लिखो, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, ऑन्टेरियो लिखो, विश्व की सबसे बड़ी सोने की खान, विश्व की सबसे बड़ी सोने की खान, सोने की खान ये कहाँ है? कनाडा में। मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। और जो आपने येलोस्टोन नेशनल पार्क लिखा ना, उसके ब्रैकेट में लिखो विश्व का पहला उद्यान है, ठीक है, विश्व का पहला उद्यान था, उसके ब्रैकेट में लिखो येलोस्टोन नेशनल पार्क के विश्व का पहला उद्यान है, वो ये याद रखना है, ठीक है। ऑन्टेरियो लिख दिया आपने, विश्व की सबसे बड़ी सोने की खान है। अब देखो यहाँ एक मूल निवासी रहते हैं उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में, वो आपके NCERT में भी आपको उसका क्वेश्चन मिल जाएगा, उसका नाम है एस्किमो। ये बहुत पेपर में पूछा जाता है कि एस्किमो क्या है। यहाँ के मूल निवासियों को एस्किमो बोला जाता है, एस्किमो, ठीक है। एस्किमो ये NCERT में भी मिलेगा आपको। एस्किमो कौन है? यहाँ की मूल प्रजाति है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ की मूल प्रजाति कहाँ की? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की। और इनके घर बने होते हैं, इनके द्वारा एक बर्फ के घर बनाए जाते हैं, इनके द्वारा बर्फ के घर बनाए जाते हैं जिसको इग्नू बोला जाता है, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, इग्नू क्या है, मोस्ट से मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना। एस्किमो लोगों द्वारा बना इग्लू, इग्नू नहीं इग्लू, इग्लू, ठीक है, इग्नू तो फिर यूनिवर्सिटी हो जाएगी, इग्लू। इग्लू क्या है? इनके द्वारा बनाए गए बर्फ के घर, एस्किमो जनजाति द्वारा, एस्किमो प्रजाति द्वारा जो बर्फ के घर बनाए जाते हैं उत्तरी अमेरिका में, उसको क्या बोला जाता है? इग्लू बोला जाता है, जो कि बर्फ के घर होते हैं। और ये बर्फ पर चलने के लिए एक प्रकार के कुत्तों का यूज करते हैं, यानी एक बर्फ को पर चलने वाली जो गाड़ी होती है उसको खींचने के लिए कुत्तों का यूज करते हैं, जिनको बोलता है रेनडियर कुत्ते, ठीक है। तो लिखो रेनडियर, रेनडियर कुत्ते जो होते हैं बर्फ पर इनकी गाड़ी खींचते हैं, बर्फ पर इनकी गाड़ी खींचने का काम करते हैं, ठीक है, गाड़ी खींचने का कार्य। और जो ये एक प्रकार की ये सब के सब NCERT, ये बहुत इंपॉर्टेंट मतलब एस्किमो के बारे में है, ठीक है। कयाक नामक एक नाव बनाते हैं, क्या बनाते हैं? कयाक। कयाक इनकी नाव होती है, ये बहुत ये सीटेट वगैरह के जो पेपर देता है उनके उसमें भी आता है। कयाक नाव होती है जो कि मछली से बनते हैं, मछली की जो हड्डियां वगैरह होती हैं, कांटे वगैरह, उससे जोड़ जाड़ के कयाक नाम की एक क्या बनाते हैं, नाव बनाते हैं। और इनके पास एक हथियार होता है जिसको बोलते हैं हारपून, ठीक है। हारपून नामक हथियार कौन सी जनजाति प्रजाति करती है प्रयोग? हथियार ये करती है अपने आप में कौन?
ये हारपून नामक हथियार एस्किमो। तो देखो एस्किमो कौन है, यहाँ की मूल प्रजाति है। बर्फ के बने घर इनके इग्लू कहलाते हैं। रेंडियर कुत्ते के बर्फ पर इनकी गाड़ी खींचने का कार्य करते हैं। नाव इनकी कयाक कहलाती है। हारपून इसका क्या होता है, हथियार होता है, ठीक है। इतना तो पता होना चाहिए। अब आज के दिन का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन है, यहाँ की ग्रेट लेक्स का नाम लिख लो, होम्स, HOMES, ठीक है। यहाँ की ग्रेट लेक्स जो कि कनाडा और कनाडा के साथ साथ अमेरिका महाद्वीप के, मतलब जो अमेरिका है, USA है, उसकी जो बाउंड्री है, उन दोनों की बाउंड्री को टच करते हुए कुछ झीलों के नाम है जिसको ग्रेट लेक बोला जाता है। ग्रेट लेक यानी महान झील बोला जाता है इनको। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, इसी से आएगा अगर इससे क्वेश्चन आएगा तो, महान झील, ठीक है। इन महान झीलों को बोला जाता है होम्स। ये 4-5 झीलें हैं, तो ये क्वेश्चन पेपर में आता है। इसका मतलब है ह्यूरान, ठीक है। इसका मतलब है ऑन्टेरियो, इसका मतलब है मिशिगन, इसका मतलब है इरी, इसका मतलब है सुपीरियर, ठीक है। अब देखो ये सब के सब मैक्सिमम कहाँ है, कनाडा और यूएसए की बाउंड्री में। इस पोर्शन पे आपको बैक टू बैक झीलें देखने को मिलेंगी इधर वाले पोर्शन पे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है, अमेरिका में ग्रेट लेक के एग्जाम्पल कौन से हैं या उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में पाए जाने वाले महान झीलों में कौन सम्मिलित नहीं है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इस होम्स को याद रखना। ह्यूरान, ऑन्टेरियो, मिशिगन, इरी और सुपीरियर, ये 4-5 झीलें क्या कहलाती है अपने आप में एक प्रकार से ग्रेट लेक का एग्जाम्पल है, ठीक है। ये था आपका पहले दिन के बेसिक फैक्ट से संबंधित, सिर्फ और सिर्फ फैक्ट। कल मैं आपको डेविस जल संधि, यहाँ के प्रमुख पर्वत श्रेणियाँ, यहाँ के प्रमुख झीलों के बारे में, साथ ही साथ घास के मैदान, कुछ इस टाइप के इंपॉर्टेंट फैक्ट करा दूंगा। तो आपके 2 से क्लास अगर बाई चांस कल कंप्लीट नहीं हो पाए तो 3 क्लास में आपका ये अच्छे खासे तरीके से तैयार हो जाएगा, फिर आपका ऐसे क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला है, ठीक है। आज का आपका होमवर्क क्या होगा, विश्व के प्रसिद्ध स्थानों पर, अलग अलग स्थानों पर पाए जाने वाले साइक्लोन के नाम यानी चक्रवातों के नाम कहाँ क्या कहा जाता है, विश्व के प्रसिद्ध घास के मैदानों के नाम किस इलाकों में क्या कहा जाता है, और विश्व के प्रसिद्ध जलधाराएं, ठंडी और गर्म जलधाराओं के नाम, कौन सी ठंडी जलधारा है, कौन सी गर्म जलधारा है, किस इलाके में फ्लो होती है, ये आपने आज तैयार करना है। इससे मिला के एक नए क्वेश्चन पेपर में जरूर आएगा। फिर मिलता हूँ आपके साथ अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिए। Thank you.